गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अच्छे होंगे, लॉकडाउन का पालन कर रहे होंगे। तो आज हम लोग द का शेष भाग पढ़ने जा रहे हैं। हमने पिछले क्लास में द का कुछ भाग पढ़ा था, आज हम उसका शेष भाग पढ़ने जा रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं some specific uses of the, है ना। द का कुछ खास प्रयोग अलग से। तो द का प्रयोग कहाँ कहाँ और करते हैं? समुद्र के नाम के पहले, है ना। समुद्र के नाम के पहले करते हैं, जैसे कोई भी समुद्र हो उसके नाम के पहले कहते हैं, जैसे the Arabian Sea, the Arabian Sea, अरब सागर, है ना। रेड सी, लाल सागर, बहुत सारे ऐसे सागर हैं, समुद्र हैं। उसी प्रकार महासागर के नाम के पहले हम लोग द का प्रयोग करते हैं, जैसे द पैसिफिक ओशियन, है ना, प्रशांत महासागर। इस तरह से और भी बहुत सारे महासागर हैं, टोटल पांच महासागर होते हैं। उस प्रकार फिर नदियों के नाम के पहले हम लोग द का प्रयोग करते हैं, जैसे द गंगा, द यमुना। उसी प्रकार खाड़ी के नाम के पहले द का प्रयोग करते हैं। खाड़ी किसे कहा जाता है? जहाँ पे सब नदियों का पानी, सागर का पानी जाकर के एक जगह पर गिरता है, उस जगह को खाड़ी कहते हैं। तो ब-, जैसे बंगाल की खाड़ी भी है, the Gulf of Mexico, Mexico की भी खाड़ी है। उसके बाद डिजर्ट के नाम के पहले हम लोग द का प्रयोग करते हैं। डिजर्ट मतलब मरुभूमि, मरुभूमि मतलब जहाँ सिर्फ बालू ही बालू हो, है ना। जैसे कि दी थार डिजर्ट, है ना, थार मरुस्थल। महाकाव्यों के नाम के पहले द का प्रयोग करते हैं। महाकाव्य मतलब हमारे धार्मिक ग्रंथ, है ना, जैसे कि the Ramayana, the Mahabharata, the Quran, है ना। इस तरह से हम लोग महाकाव्य के पहले द का प्रयोग करते हैं। उसके बाद शिप, शिप मतलब जहाज, पानी का जहाज, है ना। पानी का जहाज के जो भी नाम हो उसके पहले द का प्रयोग करते हैं। जैसे द टाइटेनिक, है ना, एक मशहूर जहाज था पानी का, है ना। उसी प्रकार और भी कोई जहाज हो पानी का, उसके पहले हम लोग द का प्रयोग करते हैं। उसके बाद एरोप्लेन, हवाई जहाज के नाम के पहले हम लोग द का प्रयोग करते हैं, है ना। जैसे द किंग फिशर, है ना, हवाई जहाज का नाम है द किंग फिशर। न्यूज़पेपर, जो भी घर में आपके अखबार आता है, समाचार पत्र आते हैं, न्यूज़पेपर आते हैं, उसके नाम के पहले हम लोग द का प्रयोग करते हैं। जैसे द हिंदुस्तान टाइम्स। वाद्य यंत्र, यानी जो हम लोग म्यूजिक में इस्तेमाल करते हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, है ना, म्यूजिक बजाने में, उसको वाद्य यंत्र कहा जाता है। जैसे हारमोनियम, तबला, फ्लूट, है ना, द हारमोनियम। उसके बाद ऐतिहासिक बिल्डिंग्स, है ना, जैसे ताजमहल, लाल किला, इन सबों के पहले हम लोग द का प्रयोग करते हैं। द ताज महल, है ना, जामा मस्जिद, कुतुब मीनार, बहुत सारे हैं हिस्टोरिकल बिल्डिंग। हमारे पटना का गोलघर, पावापुरी का जल मंदिर, सभी के पहले हम लोग द का प्रयोग कर सकते हैं। रेंजेज ऑफ माउंटेन्स, ये बहुत ध्यान देने वाली बात है कि लोग पर्वत के पहले द का प्रयोग कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। सिर्फ पर्वत, एक पर्वत के पहले द का प्रयोग नहीं होता, पर्वत श्रेणियों के पहले जहाँ पे बहुत सारे पर्वत हों, जैसे द हिमालय, है ना, एक पर्वत हो जैसे एवरेस्ट, उसके पहले द का प्रयोग नहीं होगा। यहाँ हिमालय के अंदर बहुत सारे पर्वतों का समूह है, इसलिए उसको पर्वत श्रेणी कहा जाता है। The Himalayas, the Alps, the Vindhyas, ये सारे पर्वत श्रेणी हैं। उसी प्रकार सुपरलेटिव डिग्री के पहले द का प्रयोग किया जाता है, है ना, जैसे good, better, best, the best, है ना, the worst, W O R S T, सबसे अच्छा, सबसे बुरा या सबसे खराब। इसलिए हेवनली बॉडीज, है ना, जो दुनिया में केवल एक हो, उसके पहले भी द का प्रयोग किया जाता है, यानी कि the sun, the moon, The earth, ये इस प्रकार हम लोग द का प्रयोग कर सकते हैं। ऑर्डिनल नंबर आपने पढ़ा होगा, ऑर्डिनल और कार्डिनल नंबर। कार्डिनल नंबर वो होता है one two three four five six, ये कार्डिनल नंबर होता है। Ordinal number first second third fourth, इसलिए द फर्स्ट द सेकेंड का प्रयोग करेंगे। रेलगाड़ियों के नाम के पहले, है ना, जैसे हमारे आसपास श्रमजीवी एक्सप्रेस चलती है तो आप श्रमजीवी एक्सप्रेस, बुद्ध पूर्णिमा एक्सप्रेस चलती है, तो उन सब गाड़ियों के नाम के पहले आपको द का प्रयोग करना होगा। दिशाओं, है ना, दिशा ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो द ईस्ट लिखना होगा, द वेस्ट लिखना होगा, द नॉर्थ द साउथ, है ना। हम लोग बोलते हैं ना the sun rises in the east, इस तरह से। अब देखिए, जब किसी सेंटेंस का बनावट इस तरह से हो, पहले नाउन हो जैसे काऊ हो गया, फिर मान लिया कि कोई प्रीपोजिशन हो जैसे एफ हो, ऑफ हो गया, उसके बाद फिर कोई फिर नाउन हो जैसे राम हो गया, तो उसके पहले हम लोग द का प्रयोग अवश्य करेंगे, है ना। इस प्रकार के जगहों पर हम लोग द का प्रयोग अवश्य करेंगे, ठीक है। The colour of the flower, तो यहाँ पे भी हम लोग द, यानी कि यहाँ पे जब ऑफ आ गया तो आपको यहाँ पे द का प्रयोग करना ही करना है, ठीक है। उसके बाद जब Adjective की बनावट Noun की तरह हो, Adjective कहने का मतलब है कि जैसे मान लिया पुअर, पुअर तो देखा जाए Adjective है, लेकिन इसके पहले द का प्रयोग नहीं होता। लेकिन अगर जो इस तरह से हो जाए कि गरीब लोग ईमानदार होते हैं, तो यहाँ पे गरीब लोग यानी कि यहाँ पे Adjective है जो कि Noun की तरह प्रयोग हो रहा है, इसलिए यहाँ पे हम लोग द पुअर लिखेंगे, है ना, द पुअर आर ऑनेस्ट. ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पे हमेशा प्लुरल वर्ब का ही प्रयोग होगा। गरीब लोग द पुअर, अमीर लोग द रिच, अंधे लोग द ब्लाइंड, है ना, इस तरह से जवान लोग द यंग, और उसके साथ आर का ही प्रयोग करेंगे, यानी प्लुरल वर्ब का ही प्रयोग करेंगे। अंत में है ऑफिस, सिनेमा, थिएटर, सर्कस के पहले द का प्रयोग किया जाता है। जैसे आपको लिख रहा मैं ऑफिस जा रहा हूँ, तो I am Going to the office होगा, है ना, सिर्फ ऑफिस नहीं होगा, है ना। मार्केट वगैरह में तो हो जाता I am going to market, लेकिन इसके पहले ऑफिस के पहले द का प्रयोग करना होगा, है ना। He is going to the cinema. Okay, तो यही था हमारा some specific uses of the. उम्मीद है आप लोग को समझ में आ गया होगा। वीडियो को बार-बार देखें तो ज़रूर समझ में आ जाएगा। Thank you.